यह सिर्फ डोगी सरकार है यह लोगों का माइन डाइवर्ट कर रखा है लोगों दूसरे यह मजभब की राजनिती खेल रहे हैं यह अंधे गुंगे बैरों की सरकार है यह कोई नहीं सुनता किसी की भी एक मैं आप से एक लाइन बोलना चाहूंगी कि कल तक था जो अंधा रा हम अपनी रही लेकर आप यह बताइए कि यहाँ बीच रास्ते में रोक लिया गया तब हमारी बात किसले 65 दिन से नहीं सुनी गहीं बैटी सरकार हमारी तो आप यह सूचे हमें कहीं अल्टेटिव बेज़ देगा तो बहुत तुम सालो सालो परदेश्ण करता हमाई वरकल तो क्या फक्त पड़ता है अरे आप जनता से पूछो लो कि जनता को क्या चाहिए तुम कानून थोपने वाले जनता पे तुम्हें अपने लिए बठाया है तुम जनता के लिए हो जो ट्राफिक की प्रोब्लम हो रहे हैं तुम आदे किलो मीटर में जो है ना यह हमारा कि क्रिका रहा है ताकि जनता को प्रॉबलम ओ इल्जाम यहां के प्रोटेस्ट पे बद्राम किया जा रहा है तरीका आपने पी कर दा कि लाल किला एचा जा रहा है ट्रेनर अगरिंचे जान ने लगेया है और जो बेंदी लिए बज़नेन लीगया वीज़ने बैशन ने पर लेज़ें से बात नहीं होती अरे बाब बताएए जब सरकार जंता का आप पकड़के घीचेंगी तब देश आगे बढ़ता है जब जनता की टांग पकड़के खीची जाती है तो देश आगे नहीं बढ़ता हो यह हमारी परधान मंतरी को सोचना है है हमारी सरकार को सोचना चाहिए कि जब जो एक 75 परसंट जो लोग है न वो बिलो दा लाइन आते हैं ठीक है जब तक वह आगे नहीं बढ़ेंगे कोई देश तरक्की नहीं कर सकता आप आप एक बाहता है अमेरिका का ट्रॉम सरकार की बात लेके आयते हैं आप एक मुझे यह बात करना चाहेगा ना आधी रात में तो ऑन दा स्पॉट उसकी बात खराई जाती है आज उनके जो यह लागरिक है हमारे पीम साब के यहां पिछले 65 दिन से बैठे हैं यहां पे तो इनकी बात ही नहीं सुनी जा रही ना इनको बुलाए जा रहा बुलाने पर भी कर दिया आफ में चाहते साथ करना चाहते हूं कि आपके चैनल के मागदन से विपक्ष का नाम बताए को विपक्ष कंवारे था नियुक्त को क्या हम हमारे लिए कॉंग्रस हो केजरी वाल हो या बीजेपी हो हमारे लिए हमारा भगवान हो है जो हमारे लिए काम करेंगा है कि आप गुमरा नहीं हुए क्यों होंगे गुमरा हम रोटी काते हैं दिमाग हम भी रखते हैं ठीके ना यह जो हजारों के लाखों के तादाद में होगे एक बाह बताईए जब टीन तलाग कानून लाया था कुछ सो औरते जाके या कुछ हजार और जाके पीम मोदी के सामने अपने एप्लिकेशन लखी कि हमें इसे रखी भी है नहीं रखे हमें नहीं मालूम तो वो कानून लेके आगे 35 कितने करोण जो है यह मुस्लीम है क्या सबसे मोदी जी ने पूछा था या उन्होंने पॉलिस से मलाई दी कितने पक्षी हो कितने पक्षी है इसके दोरों से प जिसके मैजरोटी होती वो कानून रखा जाता ना पिर उन्होंने कैसे अपनी मर्जित इन ताला का कानून रा दिया कि बहनों के हित ने ही का और यह जो पूरी दुनिया चलाएं पूरा भारत चलाएं गये और यह जो इतना बैटी वे सबसे समझदार जो दीना वो जनता हो और यह समझदारी का इतना बड़ा प्रूफ उन्हों ने दिया कि उन्हों ने पीम मुदी को बिठा दिया आपने तीन तालाग के बात करी मौदी जी ने बड़ा कहा दुखी आत्मा उसे कि मेरे मातों बेहने साथ के चालता है इसलिए तिन तालाग विल्दा रहें लेकिन माँ बेहनों के बच्चे तुमने बोल दिया पर बच्चों का इस्तवाल करने लेकर आती है यहां पर बात मैं बताओंगी में मौमदी जी से बूचता जाती हूं जब से ट्री की बात आती है तो बच्चों को आगा किया जाता है बड़े-बड़े प्रोग्राम होते इसको आज सेफ कॉंस्टिशिशन और सेफ नेशन की बात आगी तो बच्चे पीछे क्यों रहेंगे वो हमारा फ्यूचर है कलका बच्चे पीछे क्यों रहेंगे बच्चे भी लड़ाई लडएंगे क्यों यह बच्चों के लड़ाई नहीं है जिस लड़ाई में उनके माबाब उनके दादी दादा उनकी नसले शामीर है उसमें उनके बच्चे शामील ही होगी क्या या फे एक गाम करें मोदीजी सबके बच्चों के लिए करच खोल देंगे हैं पर आके बैठ जाएंगा प्रोटेस में चार महीने का बच्चा खतम हो गया उसको इतनी तकलिफ हो गई लड़कियों को उनके ऐसे सब्सक्राइब बोल भी नहीं सकते कि इतनी जादा बीड़कों आज तक गार्गी कॉलेज जामिया होगा जामिया में वी पाएक हफता पहले जो पारा है पहले मारा फिर मारा अरे क्या करवारे हो भाई तुम अपने ही लोग अपनी लोगों को ख अब की सुनेंगे बात सबकी सुनेंगे फैसला वहोगा जो चंता चाहती है आपने वी ट्रॉम का नाम लिया तिन दिन बार ट्रॉम जी यहां खुद भारत में उनका दोरा वो आने वाले वास्तार क्या लगता है गुजराद में जिस परकार से दिबार करी गई है और करने के बाद वह भी एक दिवार ती जिसे पीछे को गलत काम करने आई थी अपना नाम चुपाई अपनी पहचान चुपा क्या थी उसी तरह मोदी जीरे दिवार खड़ी कर दी है कि इधर देखो यह है इंदुसार जो असली हिंदुसार उसको दिवार के पीछे चुपा द कि आज एक हमें पर किया कि आप आये थी इनके अंदर आप आके मसे बात कर सकते हैं यहां हर एक आचमी अपनी लडाई लड़ रहा है कोई किसी के लिए लड़ाई नी लड़ रहे है ठीक है जिसको इस बिजिसको इस कानून से पर या दिकात है वो सब जाएंगे हमारा ह tort ब हैपनीज taking stu मेधा कर रहे हैं उस पर्सी किटिब इंसान का है जो परिशाने गरीब और इंडिया जब वो ग्रीमिल्क है को एक match बहुत नीचे इंडेक्स में हमारा पाकिस्तान और बंगलादेश जैसे मुलकों से भी नीचे है बंगलादेश की जो जी टीपी किरोत है वो बहुत तेजी के साथ उनका टका हमारे रुपिये के मुकाबला कर चुका है इसका मतलब कितने शर्म की बात है टका रुपिये में कभी कोई मुकाबला था ही नहीं और हमारा रुपिया गिरता जा रहा है और टका इंक्रीज करता जा रहा है तो प्रॉबलम उस चीज़ पर इनका दिहान है यह सिर्फ इसी चीज़ों पर भटका रहा है जार है कि आप जाच करिए और जो भी सही है क्लियर उसे लेकिन कैसे लाएंगे पुलिस वाले क्योंकि जादा उन्होंने बरवरता दिखाई यह तो लग नहीं रहा कि वह सामने बरवरता का अगर नाम लिए जैसे गार की कोलेज में देखा गया लड़के उसाथ कितनी बत् सब्सक्राइब करता है उनको पॉलिटिकल क्या कमिनलाइज करना पॉलराइज करना यह उनको पॉलिटिकल सूट करता है वह जरूरत है मोदीजी ने कल भी कहा कि हम कायम रहेंगे बले हमारा दुनिया भर में विरोध परदर्शन हो जाए कहीं नहीं प्रस्ट्रेशन भी है प्रस्ट्राइज हो रहाए लेकिन हम जाएंगे क्योंकि उन्हें पता है कि इंटर्नल पॉलिटिक्स इसको फायदा मिलने वाला है वैसे देली में ऐसा नहीं हुआ है पता नहीं फायदा मिले लेकिन कोशिश पूरी करेंगे क्या कि वह कुछ है नहीं करने के लिए आप दे में भी पता नहीं अब तो इलेक्शन भी खतम हो गए हमें गोहार है कि आप तो कम आप आए हमारी प्रॉब्लम सुनिए और जो भी है डायलॉग करें बिना डायलॉग के सल्यूशन नहीं होता है